सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि rajma किसका किसका फेवरेट है।
सभी को नमस्ते, welcome to Good Recipes by Shivani.
तो rajma fry rajma की एक ड्राई रेसिपी है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम 2 कप राजमे लेकर इसे रात भर भीगने के लिए रख देंगे। राजमे को भीगने में 6-7 घंटे का समय लगता है। और ये देखिए, मैंने रात भर राजमे भिगो कर रख दिए थे और सुबह ये अच्छी तरह से फूल चुके हैं। अब राजमे का पानी हटाकर इनको एक कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। कुकर में थोड़ा सा पानी डालेंगे और 1 चम्मच नमक डालेंगे। अब कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे 5-6 विसल तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए, 5-6 विसल के बाद राजमे पक चुके हैं। rajma ना तो ज़्यादा गलना चाहिए और ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए। ये देखिए, rajma अच्छे से गल चुके हैं। अब rajma fry बनाने के लिए हम गैस पर एक पैन को गरम करेंगे। इसमें 2 चम्मच ऑयल डालेंगे, आधा चम्मच जीरा भी इसमें डालेंगे। जीरा हल्का सा ब्राउन हो जाए तो इसमें एक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब एक कटा हुआ टमाटर प्याज में मिला देंगे। इसके साथ ही 2 कटी हुई हरी मिर्च भी इसमें डालेंगे और इसे 1 मिनट तक फ्राई कर लेंगे। अब उबले हुए राजमे भी इसमें मिला देंगे और गैस का फ्लेम धीमा करके इसे एक बार चला लेंगे। अब इसमें 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक,
1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर,
आधा चम्मच किचन किंग पाउडर डालकर सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसे चलाते हुए 2 मिनट तक फ्राई करेंगे। 2 मिनट तक धीरे धीरे टॉस करके इसे फ्राई करेंगे। इसके बाद 2 चम्मच कटे हुए हरे धनिया से इसे गार्निश कर देंगे। और ये देखिए, rajma fry बनकर तैयार हो चुका है। राजमे की यह बहुत ही क्विक रेसिपी है। अगर आपके पास उबले राजमे रखे हैं तो सिर्फ 5 मिनट में ही बनकर तैयार हो जाती है। इसे आप पराठे या रोटी के साथ खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching my video.